Hello everyone, welcome to chemistry with Karan. आज हम करेंगे अपने रिवीजन सीरीज का पार्ट टू और आज हम solid state को ख़त्म करेंगे जिसमें हम उसके डिफेक्ट्स के बारे में स्टडी करने वाले हैं। चलिए आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो नीचे जाओ, पहले जाके सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको मेरे रिवीजन सीरीज के अपडेट्स रेगुलरली मिलते रहें और आप बोर्ड्स में 60 प्लस मार्क्स आराम से सिक्योर कर सकें। इसके HANDWRITTEN NOTES मेरे TELEGRAM CHANNEL पे अपलोडेड है, आप उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से ले सकते हैं। चलिए भाई शुरू करते हैं। तो देखिए आपके सामने आपको दिख रहा होगा यहाँ पे defects in solids. अब पहला मेरा क्वेश्चन आपसे आता है, या आप भी अगर पढ़ोगे तो आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि डिफेक्ट्स क्या होते हैं। तो डिफेक्ट्स का मतलब बेटा होता है इम्परफेक्शंस। क्या होता है? इम्परफेक्शन। अच्छा, ये कब आते हैं डिफेक्ट्स? मान लो मैंने बोला था कि लैटिस होता है, हमने लास्ट क्लास में बहुत सारे लैटिसेस अरेंजमेंट्स के बारे में स्टडी किया था। अब अगर किसी अरेंजमेंट में से एटम अपनी रेगुलर पोजीशन से हट जाए उसको बोलेंगे डिफेक्ट आ जाना। <clears throat> अब देखो डिफेक्ट बेटा बहुत तरीके के होते हैं, जैसे पहला है आपका इम्प्योरिटी डिफेक्ट, दूसरा है स्टोशियोमेट्रिक डिफेक्ट और तीसरा है नॉन स्टोशियोमेट्रिक डिफेक्ट। स्टार्ट करते हैं बेटा स्टोशियोमेट्रिक डिफेक्ट से, ठीक है। अब बात आती है स्टोशियोमेट्रिक डिफेक्ट का मतलब क्या है। अब देखो जैसे अगर मैं एक एग्जांपल लेके चलूं आपके सामने, मान लो मैंने एग्जांपल लिया ए सिक्स बी सिक्स, एक एग्जांपल लेके चल रहा हूं, ठीक है। ए सिक्स बी सिक्स मतलब ए और बी क्या है, बराबर है। ए और बी क्या है, बराबर है इन टर्म्स ऑफ नंबर, जितने ए उतने ही बी। अब अगर स्टोशियोमेट्रिक की बात करूंगा तो अगर इसमें ए और बी बराबर हट जाए, minus one A minus one B, मतलब क्या हुआ, ए फाइव बी फाइव। इसका मतलब अभी भी ए और बी का रेशियो बराबर है। क्या बराबर है? रेशियो बराबर है। तो इसका फॉर्मूला अगर आप अभी भी निकालोगे तो अभी भी ए बी आएगा और इसका फॉर्मूला पहले भी ए बी था। मतलब these defects do not disturb the stoichiometry, ठीक है। और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, these are also known as intrinsic और थर्मोडायनेमिक डिफेक्ट, ठीक है। अच्छा, अब दो तरीके के डिफेक्ट होते हैं। ये पहला होता है आपका वैकेंसी डिफेक्ट और दूसरा होता है आपका इंटरस्टिशियल डिफेक्ट। अब बेटा वैकेंसी डिफेक्ट का मतलब क्या है? वैकेंसी के मतलब से समझ जा रहे होगे कि कोई एम्प्टी जगह, एम्प्टी जगह मतलब अरेंजमेंट में, वॉइड की बात नहीं कर रहा हूं, अरेंजमेंट में। ये कब आएगी? जैसे मान लो मैं एक लैटिस लेके चलूं, ठीक है, ये एक पोजीशन है, ये एक पोजीशन है, ये एक पोजीशन है, ठीक है, ये एक पोजीशन है, ये एक पोजीशन है, ये एक पोजीशन है, ये एक पोजीशन है, ये ये ये।
अब यहाँ पे ए ए भरे हुए थे, ठीक है, मान लो सपोज करो बी बी भी भरा हुआ था, है ना, कुछ भी। अब एक ए यहाँ से निकल जाए और एक बी यहाँ से निकल के चले जाए, वैकेंसी और खाली जगह क्रिएट हो जाए, तब हम उसको बोलेंगे बेटा वैकेंसी डिफेक्ट। मतलब कोई भी एटम अपना लैटिस पॉइंट को छोड़ के अरेंजमेंट के बाहर चला जाए, ठीक है, उसको बोलेंगे वैकेंसी डिफेक्ट। ये होता है आपका न्यूट्रल SOLIDS एंड टाइप्स में, आयनिक SOLIDS नहीं, मतलब कोवैलेंट SOLIDS के उन सब में होता है। इसी का नाम हम बदल देते हैं आयनिक SOLIDS में जब हम आयनिक सॉलिड की बात करेंगे। अभी हम एक नॉर्मल कोवैलेंट सॉलिड लेके चल रहे हैं, ठीक है। अब बात कर लेते हैं इंटरस्टिशियल डिफेक्ट की। मैं इंटरस्टिशियल का मतलब क्या होता है कि अगर कोई एटम अपनी लैटिस साइट को छोड़ के, ये सब क्या होती है बेटा, लैटिस साइट होती है। ये क्या है, regular uniform lattice site, regular uniform lattice site, ठीक है। एटम, ये वाला एटम देखो, मैं इस वाले एटम को वन बोलता हूँ और इस वाले एटम को मैं टू बोलता हूँ। जरा वन और टू को ऑब्जर्व करो, वो अपनी लैटिस साइट पे नहीं है, वो कहाँ पे है, बीच में कोई जगह पे है। और इन जगहों को क्या बोलते हैं हम, इंटरस्टिशियल साइट्स। क्या बोलते हैं, इंटरस्टिशियल साइट बोलते हैं, ठीक है, इंटरस्टिशियल साइट्स बोलते हैं। तो अगर कोई एटम अपनी लैटिस पोजीशन को छोड़ के बीच की इंटरस्टिशियल साइट पे आ जाता है तो वैसे डिफेक्ट को हम इंटरस्टिशियल डिफेक्ट का नाम देते हैं, ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं भाई फ्रैंकल डिफेक्ट। अब यहाँ से जो डिफेक्ट स्टार्ट होते हैं वो होते हैं खाली आयोनिक SOLIDS में। किसमें होते हैं, आयोनिक SOLIDS में। और याद रखना this is very very important for boards, मतलब फ्रैंकल और शॉटकी का क्वेश्चन ना आए boards में, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। Frenkel defect, the smaller ion is dislocated from its normal site to an interstitial site, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए हाँ, जैसे मैं बात करूं, अगर आपके पास एक ये अरेंजमेंट है जहां पे कैटायन कैसा है, स्मॉल है, और एनायन कैसा होता है, लार्ज होता है, ठीक है। तो कैटायन क्या हो रहा है, कैटायन अपनी पोजीशन से डिसलोकेट हो रहा है, डिसलोकेट हो रहा है, हट रहा है, ठीक है। जैसे मैं बताता हूँ, ये कैटायन था, कैटायन अपनी पोजीशन नॉर्मल लैटिस पोजीशन से हटके यहाँ इंटरस्टिशियल पे आ गया। कहाँ पे आ गया, इंटरस्टिशियल। ये नॉर्मल इंटरस्टिशियल डिफेक्ट की तरह ही है, ओनली डिफरेंस इज कि ये आयोनिक सॉलिड में हो रहा है, ठीक है।
इंटरस्टिशियल साइट पे आ गया। कैटायन ही क्यों आया सर, आपके पास क्वेश्चन उठेगा, क्योंकि इंटरस्टिशियल साइट में जगह कम होती है और कैटायन ही है जो वहां पे फिट कर सकता है, क्योंकि कैटायन का साइज छोटा होता है। समझ में आई बात? अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात सुनना कि this creates a vacancy defect at its original site. अरे भाई अगर मान लो कैटायन यहां से उठ के बीच में आ गया तो यहां पे तो खाली जगह हो गई ना, तो यहां पे क्या हो गया, एक वैकेंसी हो गया, और यहां पे क्या हो गया, इंटरस्टिशियल हो गया। ठीक है, तो फ्रैंकल में आपका वैकेंसी और इंटरस्टिशियल दोनों होता है। समझ में आ रही है बात? ठीक है। अच्छा एक और चीज, आयनिक सॉलिड्स में जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है आपका इलेक्ट्रोन्यूट्रलिटी, न्यूट्रलिटी। ठीक है, मतलब कैटायन एनायन हमेशा बराबर रहेंगे, चार्जेस इक्वल रहेंगे, ऑलवेज चार्जेस हमेशा इक्वल रहेंगे, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अच्छा अब एक चीज मुझे बताना जरा, जरा मुझे बताना कि एक यूनिट सेल था, फ्रैंकल डिफेक्ट हुआ मतलब एटम अपनी जगह से उठा और इस जगह पे आ गया, एटम यहां से उठ के यहां पे आ गया, तो क्या number of atoms unit cell में डिफरेंट हुए? नहीं, एटम्स उतने के उतने ही हैं। तो क्या इसमें डेंसिटी पे फर्क पड़ेगा? तो आंसर है नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि it Frenkel defect does not change the density of the solid. ठीक है, अब, अब क्वेश्चन आता है पेपर में कि फ्रैंकल डिफेक्ट कहाँ पे दिखाया जा सकता है। फ्रैंकल डिफेक्ट वहां पे दिखाया जा सकता है जहां पे लार्ज डिफरेंस हो इन कैटायन एंड एनायन। ठीक है, मतलब अगर A plus और B minus है तो इनके साइजेस का बहुत डिफरेंस होना चाहिए। अगर ये एक पिकोमीटर है तो सपोज करो ये पाँच या सात पिकोमीटर होना चाहिए, मतलब काफ़ी डिफरेंस होना चाहिए। अच्छा ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए ताकि एक आयन प्रेफरेबली इंटरस्टिशियल साइट्स पे आ पाए, एक आयन प्रेफरेबली इंटरस्टिशियल साइट्स पे आ पाए, क्योंकि फ्रैंकल तभी हो सकता है। समझ में आया? एग्जाम्पल बेटा याद रख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। Z N S, A G C L, A G B R, A G I. ठीक है, Z N S, A G C L, A G B R, A G I. और बेसिकली फ्रैंकल वही दिखाते हैं जिनका कोऑर्डिनेशन नंबर लो होता है। ठीक है, लो कोऑर्डिनेशन नंबर और कैटायन और एनायन का साइज में बहुत ज़्यादा डिफरेंस। ठीक है, Z N S, A G C L, A G B R, A G I. आगे बढ़ते हैं। अब आता है शॉटकी डिफेक्ट। क्रिकेट खेलना पसंद होगा सबको, मतलब most of them, most of the people, सबको क्रिकेट खेलना पसंद होगा। तो इसको कैसे याद रखना है आपको? शॉट से याद रखना है।
किससे याद रखना है? शॉट, सिक्सर, ठीक है। बॉल आया, सिक्सर मारा और बॉल बाउंड्री के बाहर, ठीक है, यहां से बाहर। आपको ऐसे याद रखना है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ सर, एक आपका यूनिट सेल था, ये आपका यूनिट सेल था, ठीक है। यहाँ पे देखो नॉर्मल पैटर्न चल रहा है ना, माइनस पॉजिटिव माइनस, क्योंकि लाइक चार्जेस तो पास में आएंगे नहीं, अनलाइक ही आएंगे, तो माइनस के बाद पॉजिटिव, माइनस के बाद पॉजिटिव आना चाहिए था यहाँ पे, लेकिन वो पॉजिटिव को क्या किया, शॉट मार के, धक्के मार के बाहर फेंक दिया। वो अब एटम अपनी लैटिस साइट को छोड़ के यूनिट सेल के बाहर जा चुका है, ठीक है, समझ में आया, ठीक है। इसका मतलब शॉटकी defect decreases the density of the substance, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। और ये स्टोशियोमेट्रिक है, मतलब कैटायन बाहर निकलेगा, अगर एक कैटायन बाहर निकला है तो एक एनायन भी बाहर निकलेगा, ये देखो, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी बराबर करनी है, जितना पॉजिटिव चार्ज बचेगा उतना नेगेटिव चार्ज भी होना चाहिए, इसीलिए अगर एक कैटायन बाहर गया है तो साथ में एक एनायन भी बेटा आपके बाहर जाएगा। समझ में आया बात? अब शॉटकी डिफेक्ट क्या था, शॉर्ट निकाल के बाहर फेंक देते हैं, यूनिट सेल के बाहर चला जाता है कैटायन एनायन, इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी हम मेंटेन रखते हैं, ठीक है, डेंसिटी डिक्रीज हो जाती है। अब बात कर लेते हैं एग्जाम्पल की। ये वो वाले सब्सटेंसेस दिखाते हैं जिनका साइज ऑलमोस्ट बराबर होता है, ठीक है। कैटायन एनायन का size radius of A plus is approximately equal to radius of B minus. Cation और एनायन का साइज अप्रोक्सीमेटली बराबर होता है ताकि वो साथ में बिना कोई भेदभाव करे बाहर निकल के जा सकें और अंदर ना घुस पाए। अगर साइज बराबर होगा तो बीच में घुसने की जगह नहीं होगी, इतनी नहीं होगी, तो वो निकल के बाहर चले जाते हैं। इसीलिए शॉटकी डिफेक्ट उन्हीं में होता है जिनमें कैटायन और एनायन का साइज अप्रोक्सीमेटली बराबर होता है। समझ में आया? आगे बढ़ते हैं भाई। एग्जाम्पल क्या हो जाएगा बच्चा, NaCl मतलब हेलाइट ले सकते हो, KCl, CS, caesium chloride और AgBr, कहा गया लिखने के लिए, हाँ। अब एक यहाँ पे नोट टिकाओ, एक यहाँ पे नोट टिका लो, बहुत इंपॉर्टेंट है नोट। नोट क्या है बच्चा, AgBr।
AgBr। AgBr एक ऐसा आयोनिक सॉलिड है, ऐसा आयोनिक सॉलिड है <clears throat> जो दोनों के दोनों डिफेक्ट शो कर सकता है। इसका मतलब है कि डिफरेंस है कैटायन एनायन में, लेकिन ज़्यादा नहीं है, ठीक है, तो वो दोनों के दोनों शो कर सकता है। इसलिए पेपर में एक क्वेश्चन आता है कि विच ऑफ द फॉलोइंग या which ionic solid can show both Frenkel and Schottky defect, तो बेटा उसका आंसर क्या होगा? AgBr, याद रखना, ठीक है। फ्रैंकल क्या होता है? फ्रैंकल होता है जिसमें लार्ज, अ, साइज डिफरेंस चाहिए और कैटायन एनायन उठ के अपनी लैटिस साइट से <clears throat> इंटरस्टिशियल साइट पे आ जाएंगे। कौन कौन दिखाता है? ZnS, AgCl, AgBr, ये सब दिखाते हैं। डेंसिटी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। शॉटकी में क्या होता है? शॉटकी में वैकेंसी हो जाता है, ठीक है, निकल के वो शॉर्ट लगा के बाहर चला जाता है। Cation anion, electrical neutrality maintain रहेगी, डेंसिटी डिक्रीज कर जाती है क्योंकि नंबर ऑफ एटम्स ही चले गए, एटम ही बाहर चला गया। एग्जाम्पल है बेटा NaCl, KCl, CsCl और AgBr। AgBr दोनों डिफेक्ट शो करेगा, <clears throat> ठीक है। अब चलते हैं इम्प्योरिटी डिफेक्ट पे। अच्छा, नाम ही से समझ में आ रहा है कि हमारे पास एक लैटिस साइट थी, ठीक है, मान लो हम किसी और की लैटिस पढ़ रहे थे और उसमें कोई और एक एक्स्ट्रा एटम आ गया। जैसे मान लो, जैसे मान लो मैं इस रेड एटम की लैटिस पढ़ रहा था, लेकिन उसमें कोई एक ब्लैक वाला बंदा आके बैठ गया, या, या यहाँ पे भी नहीं बैठा, इस, इसने रेड वाले को ही हटा दिया, इसने रेड वाले को हटा के ब्लैक जगह पे बैठ गया, ठीक है, इसको बोलेंगे इम्प्योरिटी डिफेक्ट, ठीक है। इसका सबसे जो अच्छा एग्जाम्पल है या इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है कि हम मॉल्टन NaCl लेते हैं और उसमें अगर हम ये SrCl2 strontium chloride डाल दें तो जो Sr प्लस टू है ना वो रिप्लेस कर देगा Na प्लस को। क्या कर देगा? रिप्लेस। <clears throat> अब एक चीज़ बताओ, चार्ज बराबर रखने हैं, चार्ज क्या रखने हैं? बराबर रखने हैं। अगर हम एक एक्स्ट्रा प्लस टू को ऐड करेंगे तो हमें प्लस टू को बाहर भी फेंकना है। तो अगर एक स्ट्रॉन्शियम अंदर आएगा है ना, तो दो Na प्लस बाहर चले जाएंगे, दो Na प्लस बाहर चले जाएंगे। तो one strontium plus two replaces two Na positive, ताकि चार्ज बराबर हो पाए। Na पे कितना चार्ज है? प्लस वन, स्ट्रॉन्शियम पे कितना चार्ज है? प्लस टू, अब बेटा अगर हम प्लस टू अंदर बुला रहे हैं तो हमें प्लस टू को बाहर भी फेंकना पड़ेगा, ताकि अगर चार्ज पहले कुछ x था तो वो x का x ही बना रहे। कैसे? क्योंकि x प्लस टू और minus two will be x only, ठीक है, इसीलिए तो Na का प्लस वन था, तो मतलब अगर हमें बराबर करना है, बराबर ही बाहर फेंकना है तो दो सोडियम फेंकने पड़ेंगे। समझ में आ रही है बात एकदम अच्छे से? आगे बढ़ते हैं, ये समझ जाना, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं थी। अब नॉन स्टोशियोमेट्रिक का मतलब क्या है कि अगर मैं ए सिक्स या बी सिक्स लेके चलता हूँ तो मैंने ए नहीं हटाया, मैंने सॉरी मैंने बी नहीं हटाया, खाली ए हटा दिया। इसका मतलब क्या बन गया, ए फाइव बी सिक्स। तो यहाँ पे कौन एक्सेस में है, बी एक्सेस में है, ए एक्सेस में नहीं है। फॉर्मूला चेंज हो जाता है, स्टोशियोमेट्री चेंज हो जाती है। अच्छा अब बेटा ये होता किस में है, ये होता है आयोनिक सॉलिड्स में, ठीक है, इसमें ए कैटायन होता है और बी एनायन होता है, ठीक है। पहली बात है मेटल एक्सेस डिफेक्ट, मतलब basically metal cation excess defect. अब एक चीज़ मुझे बताओ, कॉमन सेंस है ये, अगर मुझे किसी भी आयनिक सॉलिड में ए पॉजिटिव को इंक्रीज करना है, ए पॉजिटिव को इंक्रीज करना है तो क्या दो तरीके हो सकते हैं। क्या हो सकते हैं? दो तरीके। या तो मैं सीधे सीधे ए पॉजिटिव ही इंक्रीज कर दूं, ठीक है ना, या तो मैं बी नेगेटिव को घटा दूं, या तो मैं बी नेगेटिव को कम कर दूं। तो अगर हम एनायन को कम करते हैं तो उसको बोलते हैं बेटा एनायन वैकेंसी, मतलब हम एनायन को वेकेट करवा देंगे, बाहर फेंकवा देंगे, कैटायन अपने आप में एक्सेस हो जाएगा। या तो हम लैटिस को बने रहने देंगे और इंटरस्टिशियल साइट्स में कैटायन को घुसोड़ देंगे, ठीक है। पहला आता है बच्चा metal excess defect due to anion vacancies, due to anion vacancies, ठीक है। इसका सबसे जो इंपॉर्टेंट आपको काम है वो ये काम है NaCl का, हीटेड इन Na वेपर, ठीक है। ये पेपर में क्वेश्चन आता है what happens when NaCl is heated in sodium vapour। तो याद रखना पहली बात तो ये नॉन स्टोशियोमेट्रिक डिफेक्ट का क्वेश्चन है, मेटल एक्सेस डिफेक्ट का क्वेश्चन है, वो भी ड्यू टू एनायन वैकेंसीज। अब कैसे हुआ ये समझ के देखो। अच्छा ऑब्जर्वेशन क्या आती है पहले मैं वो लिखवा देता हूँ। आंसर है कि आपको येलो कलर ऑब्जर्व होगा, ठीक है। आंसर है येलो कलर आपको ऑब्जर्व होने वाला है, ठीक है, yellow colour, they impart yellow colour. अब देखो to the crystals of NaCl। अब होता कैसे, आपने सोडियम मेटल डाला है, मेटल का जिंदगी में खाली एक काम होता है, इलेक्ट्रॉन लूज करना। क्या करना? इलेक्ट्रॉन लूज करना, क्योंकि मेटल्स आर हाईली इलेक्ट्रोपॉजिटिव। तो क्या हो जाएगा, Na पॉजिटिव प्लस इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब तुम्हारा लैटिस बना हुआ था तो Na पॉजिटिव क्या करेगा, Cl नेगेटिव को लेके भाग जाएगा।
तो Cl माइनस क्या हो गया, कम हो गया, कम हो गया, कम हो गया, ठीक है। Na पॉजिटिव आया, लैटिस में से Cl को लेके बाहर घूमने चला गया। अब Cl की जगह खाली थी, Cl की जगह खाली थी, तो वहां पे क्या हो गया, ये इलेक्ट्रॉन जाके बैठ गया। अब कभी भी अगर कोई इलेक्ट्रॉन एनायन की जाके वैकेंसी पे बैठता है, ठीक है, यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन जाके बैठ जाता है, तो इसको पहली बात तो हम बोलते हैं फार्बे सेंटर या फार्ब सेंटर। क्या बोलते हैं, फार्ब सेंटर बोलते हैं, या फिर बोलते हैं एफ सेंटर, ठीक है। और ये सबसे बात याद रखना कि ये हमें कलर प्रोवाइड करते हैं। क्या प्रोवाइड करते हैं, कलर प्रोवाइड करते हैं। मैं काम की बात पे आता हूँ सीधे सीधे कि पेपर में क्वेश्चन क्या आता है। पेपर में क्वेश्चन आता है दो चीज़, NaCl in Na vapour, KCl in potassium and LiCl in Li। तो याद रखना सोडियम वाले का कलर क्या होता है, येलो कलर होता है। KCl वाले का कैसा कलर होता है, वायलेट या फिर लाइलैक कलर होता है। और LiCl लिथियम का कलर होता है बेटा पिंक, ठीक है। ये तीन कलर हमें ऑब्जर्व होते हैं। क्यों होते हैं, due to metal excess defect, due to metal excess defect which gives us Farbe centers. Basically colour आते हैं फार्बे सेंटर के वजह से, जो हमें मिलते हैं metal excess defect which is basically a non stoichiometric defect. आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। तीन कलर आपको याद रखने हैं। क्यों आते हैं, एफ सेंटर की वजह से। क्यों आते हैं, मेटल एक्सेस डिफेक्ट के वजह से, which is a non stoichiometric defect. अब अगर मेटल को हमको बढ़ाना था, अगर ए पॉजिटिव को बढ़ाना था, ठीक है, अगर ए पॉजिटिव को बढ़ाना था तो दूसरा तरीका क्या था कि हम लैटिस में ए पॉजिटिव को बीच में घसोड़ दें, due to the presence of excess metal ions at the interstitial sites. सबसे इंपॉर्टेंट एग्जांपल्स इसका क्या है, जिंक ऑक्साइड। याद रखना zinc oxide is white when cool and yellow when hot, ठीक है, या वाइट बोलो या फिर कलरलेस बोलो, ठीक है, ये कूल है। अब मैं इसको हीट कर रहा हूं, ठीक है, तो होता क्या है, होता क्या है, जिंक अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर देता है, ठीक है, अपना इलेक्ट्रॉन यहां पे लूज करेगा, याद रखना, इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा। अब हुआ क्या, ये जो कैटायन है, ये कैटायन है, ये जाके इंटरस्टिशियल साइट्स में बैठेगा।
मेटल एक्सेस हो गया, अब इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन करनी है तो बच्चा इलेक्ट्रॉन भी जाके बगल में चिपक चिपक जाएगा। इलेक्ट्रॉन चिपक गया तो इलेक्ट्रॉन के घूमने से तुम्हें कलर मिलेगा और हमें कलर मिलता है येलो। समराइज करते हैं एक बार यार, हमने मेटल नॉन स्टोशियोमेट्रिक में पढ़ा मेटल एक्सेस क्यों हो सकता है, due to anion vacancy, due to extra metal, ठीक है, एक्स्ट्रा मेटल, ठीक है। इसमें हमने तीन एग्जाम्पल पढ़े, NaCl in Na, KCl in K और LiCl in Li। इसमें कौन सा कलर मिलता है, येलो कलर। इसमें कौन सा कलर मिलता है, लाइलैक कलर। इसमें कौन सा कलर मिलता है, पिंक कलर। और एक्स्ट्रा वाले का एग्जाम्पल बच्चा क्या होता है, जिंक ऑक्साइड होता है, which is white when cool and yellow when hot. समझ में आया बात? लास्ट डिफेक्ट पे चलते हैं बच्चा, इसका एक ही एग्जाम्पल आपको पढ़ना पड़ेगा, that is FeO, which is generally found as Fe 0.950। इसका और कुछ आपको बोर्ड्स में नहीं पूछेगा। मेटल डेफिशिएंसी का मतलब क्या है? मेटल डेफिशिएंसी का मतलब होता है मेटल कम हो गया और ऑक्सीजन ज़्यादा हो गया। टिपिकल एग्जांपल है बेटा FeO, which is generally found as Fe 0.95 और O। ठीक है, समझ में आया ये चीज़? बस बहुत बढ़िया। अब एक और चीज़, अगर Fe plus two कम होता चला जाएगा तो हमें चार्ज बराबर करने पड़ेंगे, ठीक है। तो चार्ज को हम बराबर करते हैं by the required number of Fe plus three ions, ताकि हमारा इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी मेंटेन रहे। हमने सारे डिफेक्ट कौन कौन से पढ़े? हमने आज पढ़ा स्टोशियोमेट्रिक डिफेक्ट, स्टोशियोमेट्री बराबर रहेगी, जिसमें फ्रैंकल आया, शॉटकी आया, डिफरेंस बहुत इंपॉर्टेंट था। AgBr दोनों डिफेक्ट दिखाता है। नॉन स्टोशियोमेट्रिक में क्या पढ़ा? Cation excess defect, cation deficiency. Deficiency का example Fe zero point nine five और O। एक्सेस में दो तरीके होते हैं, एनायन वैकेंसी सोडियम क्लोराइड का एग्जांपल, KCl का एग्जांपल, LiCl का एग्जांपल, और आपका कैटायन एक्स्ट्रा जो इंटरस्टिशियल में आ जाता है उसका एग्जांपल ZnO, ठीक है। इसी के साथ हमारा सॉलिड स्टेट खत्म होता है यार, ठीक है। सॉलिड स्टेट फिनिश है, खत्म। और इसके नोट्स भी मैं दे चुका हूँ, मतलब आपका सॉलिड स्टेट में क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता पेपर में। खुशी मनाओ आराम से। नेक्स्ट चैप्टर करेंगे solutions and colligative properties, and मैं फिर जंप मारूंगा सीधे सीधे ऑर्गेनिक में, क्योंकि बच्चों की हालत ऑर्गेनिक में खराब होती है, ठीक है। I hope आपको मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में। Till then stay tuned with chemistry with Karan.